कला का सरकारी विद्यालय किसी एकेडमी से कम नहीं। इरादे अगर नेक हो तो कोई भी काम नामुमकिन नहीं होता। ये कार्य कर दिखाया है सावलता कला के ग्रामवासियों और भामाशाहों ने। आपको बता दें कि रोहट तहसील के सावलता कला का राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय आसपास के क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। जहां विद्यालय की जमीन लूड़िया पानी की है, वहीं पूरी जमीन खारी होने के बावजूद विद्यालय के प्रिंसिपल और भामाशाहों के अधिक प्रयासों से विद्यालय का सौंदर्य ही बदल डाला। महज पाँच से छह वर्षों में बाहर से उपजाऊ मिट्टी लाकर विद्यालय परिसर को हरा भरा कर दिया। आज विद्यालय में करीब ढाई हजार पेड़ पौधे हैं। ये अपने आप में एक मिसाल है। साथ ही विद्यालय में गाड़ी पार्किंग, प्रार्थना स्थल, सीसी ब्लॉक, चार दीवारी, खेल मैदान, आधुनिक बाथरूम, सीसीटीवी कैमरे, ई बेल सहित संपूर्ण तकनीकी से लैस खूबसूरत विद्यालय किसी प्राइवेट एकेडमी से कम नहीं है। साथ ही इस विद्यालय का पढ़ाई का स्तर भी काफ़ी अच्छा है। आइए जानना चाहते हैं विद्यालय के प्रिंसिपल और स्थानीय महिला सरपंच से वो क्या बताते हैं। वंदे भारत से राजू विश्नोई की रिपोर्ट।
मैं यहाँ मौजूद है प्रिंसिपल महोदय के जो प्रिंसिपल महोदय का कक्ष होता है उसके अंदर ऑफिस में अभी मौजूद है। हम आपको यहाँ की विशेषता बताना चाहेंगे कि सर्वप्रथम दिखाना चाहेंगे कि यहाँ विद्यालय परिसर में जितने भी विद्यालय परिसर है उसके अंदर सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं और इसका पूरा विवरण है जो प्रिंसिपल महोदय के सामने लगी एलईडी के अंदर कैद होता है। ये एक सरकारी विद्यालय विद्यालय के अंदर बहुत कम विद्यालय में देखने के लिए ऐसी चीज़ें मिलती है। दूसरी बात, आप इसकी जो अंदर फर्नीचर है आप देख सकते हैं और इस समय हमारे साथ में है जो यहाँ के गांव के सरपंच है, उनसे बातचीत करना चाहेंगे कि आपके कार्यकाल के अंदर जो है इस विद्यालय के लिए आपने अपने कार्यकाल के अंदर क्या काम किया है। आइए जानना चाहते हैं सरपंच साहब से। हाँ बोलो आप बोलो।
मैं सरपंच हूँ और सौड़ता कला से ग्राम पंचायत में स्कूल में बहुत व्यवस्था है, सीसी ब्लॉक है, चार दीवारी लारे है, हाँ छः फुट दीवारी है, सब मेरा काम हुआ है। भर्ती मिट्टी डलवाई हूँ, सब कम कम बीस पच्चीस लाख रो काम करवायो हूँ।
तो माताजी है जो सरपंच है यहाँ के सावलता कला के सरपंच है, स्थानीय सरपंच है, उनका कहना है कि हमने हमारे सरपंच कार्यकाल के अंदर है जो 20 से 25 लाख का काम है वो विद्यालय परिसर में करवाया है, विद्यालय में काम करवाया। अभी हमारे साथ में विद्यालय के प्रिंसिपल महोदय हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि सर आपके है जो या विद्यालय के अंदर क्या विशेषताएं हैं। हमने आपके विद्यालय का आज कवरेज किया है, वंदे भारत टीम न्यूज़ की टीम है जो आपके पास पहुंची है। हम आपसे जानना चाहते हैं आपके विद्यालय की खासियत है सर, यहाँ की जो सुविधाएं हैं उसके बारे में थोड़ा विस्तृत विस्तृत जानकारी दीजिए।
मैं कुन्नाराम जाट यहाँ प्रधानाचार्य के रूप में कार्यरत हूँ।
2018 से यहाँ मैं प्रिंसिपल के पद पर कार्यरत हूँ। हमारे स्कूल में <clears throat> जन सहयोग और भामाशाहों के सहयोग से और राज्य सरकार से जो प्राप्त सुविधाएँ हैं, उसके बाद एक जो कॉन्वेंट स्कूल में सुविधाएँ होनी चाहिए, वो सारी सुविधाएँ इस विद्यालय में उपलब्ध है। हमारे विद्यालय में पर्यावरण की दृष्टि से देखें तो यहाँ लवणीय ज़मीन और विपरीत परिस्थितियाँ होते हुए भी हमने लगभग दो से ढाई हज़ार के बीच में पौधे लगवाए हैं। और विद्यालय परिसर में जो प्रार्थना सभा स्थल है, उसके दोनों तरफ ग्राम पंचायत के सहयोग से जो हमारे यहाँ वर्तमान में सरपंच महोदय है श्रीमती ढड़की देवी देवासी, उनके प्रयासों से एसएमसी अध्यक्ष है बाबूलाल जी चौधरी, उनके सहयोग से और सभी ग्रामवासियों को साथ में रख करके हमने यहाँ लगभग आज तक पिचासी से नब्बे लाख तक का जन सहयोग से कार्य करवाया है। और भौतिक सुविधाओं की दृष्टि से सुदृढ़ होने के कारण हमारा विद्यालय है वो पिछले वर्ष पीएम श्री योजना में सेलेक्ट हुआ था। केंद्र सरकार और राज्य सरकार की जो पीएम श्री योजना है उस योजना में सेलेक्ट हुआ। यहाँ का स्टाफ बहुत ही अच्छा कार्य कर रहा है। सभी स्टाफ है वो अपने अपने क्षेत्र में बहुत ही अच्छा प्रयास कर रहे हैं। विद्यालय में हर वर्ष है वो परीक्षा परिणाम भी शत प्रतिशत रहता है। गाँव वालों और जन सहयोग से अच्छा बजट मिलने के कारण हमने यहाँ सारी सुविधाएँ भी उपलब्ध करवाई है, जिसके परिणाम स्वरूप यहाँ टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड सेंटर भी है। और जितनी सुविधाएँ होनी चाहिए, जैसे सीसीटीवी कैमरे हैं, पूरे परिसर में हर क्लास रूम में सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। बच्चों को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध हो रहा है, जिसमें वाटर कूलर, तीन जगह वाटर कूलर लगे हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक बेल लगी हुई है। वर्तमान में पियोन का पद स्वीकृत होने के बाद भी यहाँ पियोन है नहीं, इसलिए इलेक्ट्रॉनिक बेल और जन सहयोग से हमने यहाँ संविदा पर है वो एक महिला कर्मी को लगा रखा है। इसके अलावा परिसर के अंदर छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग टॉयलेट बने हुए हैं और आधुनिक रूप से जो सुविधाएं एक टॉयलेट के अंदर होनी चाहिए, शौचालय के अंदर होनी चाहिए, वो सारी सुविधाएं यहाँ उपलब्ध है। टॉयलेट के अंदर, गर्ल्स टॉयलेट के अंदर इंसुलेटर लगे हुए हैं और पेयजल के लिए हमने ग्राम पंचायत के सहयोग से दो बड़े टैंक बना रखे हैं। यहाँ पानी की है वो बहुत ज़्यादा किल्लत रहती है जनवरी माह के बाद में, तो छत से है वो हमने संग्रहण की पद्धति भी बना रखी है। और इसके अलावा पूरे गांव जन सहयोग, स्टाफ के सहयोग से हमारा विद्यालय है वो उत्तरोत्तर अच्छी प्रगति कर रहा है।
तो आज Vande Bharat News है उसकी टीम जो यहाँ सावलता कला विद्यालय में पहुंची, यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य के स्वरूप को दिखाया है हमने, यहाँ की हरियाली को दिखाया है, कैसे खारे पानी और खारी जमीन के अंदर यहाँ पर दो से ढाई हज़ार पौधे पनपा कर इस विद्यालय का स्वरूप है उसको संवारा गया है। और हमारे साथ में है बाबूलाल जी है, उनसे बातचीत करना चाहेंगे कि एच एच एम सी अध्यक्ष है बाबू बाबूलाल जी, उनसे बातचीत करना चाहेंगे कि सर जो आपका जो ये विद्यालय है इसकी खूबसूरती है, इसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए।
मेरा नाम बाबूलाल जाट है। मैं यहाँ का अध्यक्ष हूँ एसएमसी अध्यक्ष। हमारे स्कूल में हर सुविधा मौजूद है। हमारे प्रिंसिपल साहब है और 2014 से यहाँ लगे थे, फिर बाद में 18 में वापस आए थे। प्रिंसिपल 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 जी के सहयोग से ये विद्यालय बहुत ही भव्य रूप धारण किया है। गाँव वाले का सहयोग है और हमारे जो महोदय, सरपंच महोदय जी है, उनका भी बहुत अच्छा सहयोग है। हमारे स्कूल में हर सुविधा मौजूद है, बच्चों के लिए, लड़कियों के लिए हर सुविधा मौजूद है।
तो बाबूलाल जी का कहना है कि मैं चार से पाँच वर्ष के अंदर जो इस विद्यालय का जो स्वरूप है, जो सौंदर्यकरण है वो बना है, वो महज चार से पाँच साल के अंदर बना है और इसमें प्रिंसिपल महोदय की है जो अहम भूमिका रही है। चाहे भामाशाहों को इन्होंने जाके निवेदन किया है, भामाशाहों के आगे इन्होंने रिक्वेस्ट की है विद्यालय के अंदर काम करवाने के लिए, चाहे सरकार के कोई कोई सरकारी काम हो या जो भी इनको लगा है, इन्होंने अपने स्तर पर हर संभव प्रयास करके इस विद्यालय का है जो सौंदर्य बनाया है। आम गरीब मजदूर किसान की आवाज़ बनकर फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए Vande Bharat News. रोहित से राजू बिश्नोई की रिपोर्ट। नमस्कार, आप देख रहे हैं Vande Bharat News और मैं आपका साथी राजू बिश्नोई। शिक्षा का मंदिर, माँ सरस्वती का आंगन। जी हाँ, मैं आज खड़ा हूँ राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सावलता कला में, जहाँ पर आपको मैं आज दिखाने आया हूँ इस विद्यालय की विशेषताएं, हरियाली, पेड़ पौधे। पिछले कई वर्षों से जो एक मानसिकता ग्रामीण क्षेत्र में अनपढ़ गाँव ग्रामीण लोगों के मानसिक में ऐसा मानसिकता भर दी जाती है कि गवर्नमेंट स्कूल में है जो पढ़ाई अच्छी नहीं होती है, गवर्नमेंट स्कूल में है जो सुविधाएं नहीं मिलती है, गवर्नमेंट स्कूल में है जो खेल के मैदान अच्छे नहीं होते हैं, बाथरूम की सुविधा नहीं होती है। ठीक इसके विपरीत आज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ गवर्नमेंट विद्यालय के अंदर कि यहाँ पर आधुनिक तकनीकी जो भी सुविधा है आजकल होती है, वो हर सुविधा इस विद्यालय में देखने को मिल रही है। एक ऐसा जो पिछले कई वर्षों से लोग है, गरीब गांव का गरीब का गरीब परिवार है जो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहता है, महंगी फीस भरने में सक्षम नहीं होने के बावजूद भी एक पिता चाहता है कि उसका बच्चा है जो प्राइवेट स्कूल में पढ़े। गवर्नमेंट स्कूल में कि उनके दिमाग में ऐसी मानसिकता भर दी जाती है कि पढ़ाई अच्छी नहीं होती, स्टाफ पूर्ण रूप से नहीं होता, खेल के मैदान अच्छे नहीं होते, स्कूल में सुविधाएं अच्छी नहीं होती, ऐसा कुछ नहीं है। उसके ठीक विपरीत मैं आप आपको दिखाना चाहता हूं कि गवर्नमेंट स्कूल में मेरे साथ ही कैमरामैन से कहना चाहूँगा कि सर्वप्रथम आप ये जो पेड़ पौधों की हरियाली है, मैं मुख्य द्वार के दोनों साइड में आप देख सकते हैं कि किस तरह से कितना सुंदर प्रकृति का सौंदर्य आपको देखने को मिल रहा है। चारों तरफ गेट के दोनों साइड में और दीवार के चारों तरफ यहाँ पर पेड़ पौधों की हरियाली देखने को मिल रही है। जैसे ही अपन विद्यालय के अंदर प्रवेश करने के लिए जा रहे हैं तो आपको दिखाएंगे कि यहाँ का मुख्य मुख्य दो जो, जो द्वार गेट है वो कितना ही सुंदर इसकी बनावट है, कितना शानदार इसका लुक है इस विद्यालय के अंदर। जो आपको मुख्य द्वार है वो अंदर अपन जैसे ही प्रवेश होते हैं उसका मुख्य द्वार देखने को मिल रहा है। उसके बाद में धीरे धीरे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि मुख्य द्वार से लेकर विद्यालय के रूम तक पहुंचने के लिए है जो ब्लॉक सीसी का यहाँ पर निर्माण किया गया है। और मुख्य द्वार के अंदर जैसे ही प्रवेश करते हैं तो आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर कितनी खूबसूरत ढंग से पार्किंग है, जो पार्किंग बनी हुई है विद्यार्थियों के लिए, साइकिलें हैं, बाइक से वो रखने के लिए कितनी शानदार पार्किंग देखने को मिल रही है। ये अनियम सरकारी विद्यालयों में बहुत कम देखने को मिलती है। ये सब सुविधाएं हैं वो प्राइवेट स्कूल में महंगी फीस लेकर आपको दी जाती है, लेकिन ये गवर्नमेंट विद्यालय के अंदर आपको ये सुविधा मैं दिखा रहा हूँ। मुख्य द्वार के इस साइड में आप देख सकते, सकते हैं कि बाथरूम बने हुए हैं, बच्चियों के लिए अलग है, लड़कों के लिए अलग है, आधुनिक सुविधाओं से लेस बाथरूम बने हुए हैं। इसके बाद में मैं आपको दिखाना चाहूँगा, कैमरामैन से कहूँगा कि जितनी हरियाली पेड़ पौधों की बाहर है, विद्यालय के अंदर भी चारों तरफ आप देखिए कितना शानदार यहाँ पर पेड़ पौधे हैं। करीबन हमको यहाँ जानकारी मिली है कि यहाँ खारा पानी है, खारी ज़मीन होने के बावजूद बाहर से मीठी मिट्टी, अच्छी मिट्टी लाई गई है, मीठी मिट्टी ला लाकर यहाँ पर डाली गई है और उस मिट्टी के यहाँ डालने के बाद में यहाँ पर है जो पेड़ पौधे उपजाए गए हैं। आगे जैसे जैसे आपको दिखाएंगे कि इस साइड में एक और पार्किंग बनी हुई है जो गाड़ियों के लिए है, बाइक्स के लिए है। और ये मुख्य द्वार से विद्यालय परिसर तक पूरा है जो सीसी ब्लॉक का निर्माण किया गया है। आप इस विद्यालय की है जो सौंदर्यकरण है, जो प्रकृति का स्वरूप है वो देख सकते हैं कि कितना सुहाना है, कितनी शानदार हरियाली है जो यहाँ पर देखने को मिलती है। सरकारी विद्यालय में है जो इस तरह की हरियाली है वो बहुत कम देखने को मिलती है। आ, आगे मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो प्रार्थना स्थल है विद्यार्थियों के लिए वो आपको दिखाना चाहूँगा मैं। बहुत ही शानदार ढंग से बनाया गया है प्रार्थना स्थल है वो। कैमरामैन से कहूँगा कि इसका चारों तरफ घुमाकर कितना बड़ा टीन सेट के अंदर है जो प्रार्थना स्थल है वो यह खूबसूरती के साथ में बनाया गया है। और यह देख सकते हैं एक बड़ा सा हॉल है जो प्रार्थना स्थल है। विद्यार्थियों विद्यार्थी यहाँ बैठकर सुबह की प्रार्थना है जो प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना स्थल के दोनों साइड में आप देख सकते हैं कि शानदार ढंग से एक बगीचे का निर्माण किया गया है जिसमें बाहर से मिट्टी लाकर यहाँ डाली गई है, क्योंकि यहाँ की जो स्थानीय मिट्टी है वो खारी मिट्टी है, तो बाहर से भामाशाहों के सहयोग से जो है यहाँ पर मीठी मिट्टी लाकर डाली है। उसके अंदर है जो आप घास उगाई गई है, एक बगीचे का है जो इसको स्वरूप दिया गया है। इसके बाद में विद्यालयों के लिए, विद्यार्थियों के लिए है जो अभी लंच टाइम है तो यहाँ पोषाहार दिया जाता है। पोषाहार का स्टैंड है जो रसोई घर है उसके नीचे टीन सेट बनाया गया है। बच्चों को यहाँ पर साया में बिठाकर है जो पोषाहार दिया जाता है। अभी मैं दिखाना चाहूँगा आपको विद्यालय के अपन अभी प्रधानाध्यापक जी हैं, प्रिंसिपल महोदय, उनसे बातचीत करेंगे।